नमस्कार, स्वागत है आप लोगों का Defence Officers Academy के यूट्यूब चैनल पे। आज एक और नए इन्फॉर्मेशनल वीडियो के साथ आया हूँ। RIMC का admit card कब आएगा? पेरेंट्स के क्योंकि काफ़ी फ़ोन कॉल्स हमारे पास आए हैं और स्टूडेंट्स भी काफ़ी इंक्वायर कर रहे हैं कि सर हमारा admit card कब तक आएगा। आठ जून को एग्ज़ाम है, डेट्स एक्सटेंड हो चुकी है, ये इस बात के बारे में सभी को मालूम है, लेकिन admit card कब आएगा यहाँ पर पेरेंट्स खासकर थोड़ा सा हैरान परेशान है। देखिए, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि admit card ऑलरेडी काफ़ी स्टेट्स में आ चुके हैं और ये भी कहना चाहूँगा कि admit card जस्ट एक हफ्ता पहले भी आता है एग्ज़ाम के, ठीक है। तो पहले तो मैं क्या करूँगा, आज के इस वीडियो में उत्तराखंड के जो एडमिट कार्ड्स आ रखे हैं वो मैं थोड़ा सा आपके साथ डिस्कस कर लूँगा, किस तरीके से admit card आता है, प्लस क्या क्या टाइमिंग्स रहने वाले हैं इस बार एग्ज़ाम की, उसके बारे में भी बात करूँगा। तो आप वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। आइए शुरू करते हैं। तो admit card की डेट्स कोई स्पेसिफिक होती नहीं है। देखिए, admit card का जो पूरा मसला है ये एक स्टेट अथॉरिटी देखती है, ठीक है। जो भी स्टेट का जो भी एजुकेशन डिपार्टमेंट होगा या जो भी उसकी अथॉरिटी होगी वो बेसिकली आपको एडमिट कार्ड्स भेजेगी बाय पोस्ट। आप क्योंकि अपना फॉर्म रिस्पेक्टिव स्टेट्स में सबमिट करते हैं और वहीं पर आपने देखा होगा एक एनवलप होता है जिसमें आप अपना सेल्फ एड्रेस लिख के वहाँ पर फोर्टी टू रुपीज़ की स्टैंप लगाते हैं, तो उसी में आपको बाय पोस्ट admit card भेजा जाता है। हाँ, कुछ ऐसे राज्य भी हैं जहाँ पर ये प्रोविज़न है कि admit card को आप ऑनलाइन डाउनलोड भी कर सकते हैं, लेकिन मेजॉरिटी जितने भी स्टेट्स हैं वहाँ पर बाय पोस्ट ही आपको एडमिट कार्ड्स भेजे जाते हैं। तो आज जो सैंपल मैं आपको दिखाऊंगा वो भी बाय पोस्ट वाला ही admit card आपको देखने को मिलेगा। ओके, अब पेरेंट्स इसलिए परेशान है क्योंकि नेक्स्ट मंथ एग्जाम है और अभी तक admit card नहीं आया है। तो मैं आपसे कहता हूं कि आप निश्चिंत रहिए क्योंकि admit card एक हफ्ते पहले तक भी पहुंचते हैं पेरेंट्स के पास। ओके, तो निश्चिंत रहिए। हाँ, लेकिन एक काम ज़रूर करिएगा कि जो भी आपका नज़दीकी पोस्ट ऑफिस होगा वहाँ पर आप किसी भी पोस्ट ऑफिस वाले से आप बातचीत कर लीजिएगा, उसका नंबर ले लीजिएगा और उससे बार बार पूछते रहिएगा कि ऐसी कोई डाक ऐसे ऐसी कोई पोस्ट तो नहीं आई जिसमें बच्चे के एडमिट कार्ड्स हैं या कोई RIMC की तरफ से, या बेसिकली RIMC की तरफ से तो नहीं, लेकिन जो चीफ एजुकेशन ऑफिसर है उसकी तरफ से कोई ऐसी चिट्ठी तो नहीं आई जिसमें admit card हो सकता है। तो ये पेरेंट्स को थोड़ा सा संज्ञान में लेना पड़ेगा क्योंकि ये भी देखा गया है कि बहुत सारे एडमिट कार्ड्स पोस्ट ऑफिस में ही काफ़ी समय तक रह जाते हैं और आप तक वो नहीं पहुंच पाते। ओके, तो थोड़ा सा पेरेंट्स को विजिलेंट रहना पड़ेगा। देखिए, मैं आपको एक सैंपल दिखा लूँ। ये admit card आया है उत्तराखंड में। उत्तराखंड में मेजॉरिटी सभी के एडमिट कार्ड्स आ चुके हैं, एक हफ्ता पहले ही admit card आ चुका है, ठीक है। वैसे यहाँ पर डेट दो मई लिखी हुई है, ओके, सेकेंड ऑफ मई। तो यहाँ पर मैंने जो बच्चे की आइडेंटिटी है वो छुपा रखी है, बच्चे का नाम पता सब छुपा रखा है, लेकिन हाँ ये प्रवेश पत्र इस तरीके से है, ठीक है। यहाँ पर आपको गवर्नमेंट की जी ट्वेंटी वाली बैजिंग भी देखने को मिल जाएगी, ठीक है।
और ये उत्तराखंड शासन से है ये, ठीक है। तो थोड़ा सा पिक्चर हेजी आई है तो आपको शायद से क्लियर ना दिख दिख रहा होगा, लेकिन ये कार्यालय है मुख्य शिक्षा अधिकारी, chief education officer, Mayur Vihar, Dehradun. यहीं पर हम लोग बाय पोस्ट अपने अपने फॉर्म्स भी भेजते हैं, ठीक है, इसी एजुकेशन, इसी एड्रेस में। अगर आपने प्रॉस्पेक्टस के साथ जो आपको ब्रोशर मिलता है, अगर आप उसमें गो थ्रू करेंगे तो उत्तराखंड का यही एड्रेस आपको देखने को मिलेगा, chief education officer, Mayur Vihar, Dehradun, ठीक है। तो आपके रिस्पेक्टिव स्टेट्स से जहाँ जहाँ आपने अपने एप्लीकेशन फॉर्म्स को पोस्ट किया है वहीं से आपके पास ये चिट्ठी आएगी जिसमें आपको एडमिट कार्ड देखने को मिलेगा। बहरहाल जो कुछ जो इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस है उनके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए खासा कुछ ऐसा ध्यान नहीं रहता यहाँ पर। आप जो पहला पेज था वो बहुत इंपॉर्टेंट था, क्योंकि यहाँ पर बच्चे की एक फोटोग्राफ देखने को मिल जाती है आपको, यहाँ पर बच्चे का नाम देखने को मिल जाता है और यहाँ पर पिता का नाम, ठीक है, फादर्स नेम आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर अनुक्रमांक मतलब रोल नंबर रहता है लिखा हुआ, ठीक है, जो मैंने हाइड कर रखा है अभी आप लोगों से ना, किसी बच्चे की आइडेंटिटी नहीं डिस्क्लोज करनी चाहिए। अच्छा, साथ ही साथ उसी पेज में ये मैंने स्क्रीनशॉट ले रखा है, उसी पेज में फिर आपको दिया rimc प्रवेश परीक्षा सत्रह जनवरी 2025 दिनांक 8 जून 2024 को होने वाली परीक्षा से संबंधित होने हेतु प्रवेश पत्र का प्रेषण, ठीक है, इस तरीके से दिया गया है। तो बेसिकली 8 जून को तो डेट शिफ्ट हो चुकी है, इसके बारे में तो हमें पता ही है, लेकिन इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है हमारे टाइमिंग्स के बारे में जानना। इस बार भी टाइमिंग्स वही हैं जो हमेशा से आती होती रही हैं, ठीक है। सबसे पहला पेपर होने वाला है मैथ्स का, 8 जून तारीख है। देखिए 8 जून तीनों पेपर एक ही तारीख होते हैं। कभी वो दिन हुआ करते थे कि जब दो दिन में पेपर हो, होते थे, ठीक है, लेकिन जब लॉकडाउन लगा, लॉकडाउन के बाद से फिर इन्होंने एक दिन का प्रोविजन रखा, और मुझे लगता है कि कई हद तक ये सही भी किया है, क्योंकि पेरेंट्स कभी कभी काफ़ी दूर से आते हैं, उनको एक दिन रुकना भी पड़ता है रिस्पेक्टिव सेंटर्स पे, ठीक है। अब क्या होगा कि पेरेंट्स रिस्पेक्टिव सेंटर सुबह पहुँचे, दिन भर बच्चे ने पेपर दिया और शाम को वो अपने घर की तरफ अपनी वापसी भी कर सकते हैं। तो पहला पेपर मैथ्स का होगा साढ़े नौ से ग्यारह बजे तक, ठीक है। तो साढ़े नौ का मतलब ये है कि आपको कम से कम नौ बजे तक अपने केंद्र में या अपने एग्जामिनेशन सेंटर में पहुंचना पड़ेगा। अगर आपका एग्जामिनेशन सेंटर आप, आपके शहर से दूर है तो आप एक दिन पहले ही चले जाएं और एक दिन पहले ही आप अपना सेंटर देख लें, ताकि on the day of exam आपको एग्जामिनेशन सेंटर में जाने में कोई दुविधा ना हो, ठीक है। जो भी रास्ते हैं देख लीजिए, क्योंकि कभी कभी ट्रैफिक जाम की वजह से भी बच्चे लेट जाते हैं, तो कम से कम नौ बजे आपको एग्जामिनेशन सेंटर में पहुंच जाना है। कम ये ये बता रहा हूँ मैं आपको, कम से कम का मतलब क्या है कि इससे डिले मत कीजिएगा, साढ़े नौ से तो पेपर स्टार्ट होगा, बच्चे की एंट्री भी होती है, बहुत सारी चीज़ें उसमें हैं। साढ़े नौ से ग्यारह पेपर होगा, एक घंटे का ब्रेक मिलता है, ठीक है। अब अब बहुत सारे ऐसे राज्य हैं जहाँ पर इस एक घंटे के ब्रेक में बच्चों को बाहर भी जाने दिया जाता है, बच्चे कुछ खा भी लेते हैं। और बहुत सारे ऐसे राज्य हैं जहाँ पर बच्चों को बाहर जाना या उस कैंपस से जहाँ पर उनका एग्जाम हो रहा है उससे बाहर जाना अलाउड नहीं होता। तो रिस्पेक्टिव स्टेट्स में अलग अलग चीज, अलग अलग रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं। इसके ऊपर एक मैं डिटेल्ड वीडियो बनाऊंगा कि आपको ऐसे गैप्स में क्या करना चाहिए, अगर आपको एक घंटे के लिए अलाउ करेंगे तो आपको क्या करना चाहिए, उस उन सारी चीज़ों के बारे में मैं ज़रूर बात करूंगा जब मैं टिप्स के ऊपर वीडियो लाऊंगा जो कि लास्ट मोमेंट में आएगा।
अच्छा फिर एक घंटे के ब्रेक के बाद दूसरा जो पेपर होगा वो होगा जीके का बारह से एक, जिसमें बच्चे सबसे ज़्यादा एंजॉय करते हैं। एक घंटे का पेपर होता है, पंद्रह मिनट में पूरा कर लेते हैं, ठीक है। सेवेंटी फाइव क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। हाँ, मैथ्स का पेपर रहता है, ये थोड़ा सा एग्जॉस्टिव रहता है, डेढ़ घंटे का है, समय कम बच्चे बताते हैं, ठीक है। तीस क्वेश्चन आते हैं, इस बार बीस देखे गए थे, तो कुछ भी पैटर्न बन सकता है, बीस तीस क्वेश्चन का पैटर्न कुछ भी बन सकता है। ओलंपियाड बेस्ड क्वेश्चंस भी आ सकते हैं, नॉर्मल एलिमेंट्री भी आ सकती है। तो you should prepare for the worst case scenario, ठीक है। फिर एक बजे के बाद पूरे डेढ़ घंटे का ब्रेक है और अगला पेपर ढाई बजे से है, ठीक है। हाँ, इस ब्रेक में, इस डेढ़ घंटे के ब्रेक में बच्चों को अलाउ किया जाता है, बाहर जा सकते हैं पेरेंट्स के साथ और लंच कर सकते हैं, और फिर वापस एग्जामिनेशन सेंटर में आकर अपना लास्ट पेपर जो कि इंग्लिश का है वो दे सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से तीनों पेपर एक दिन हो जाएंगे, मैथ्स सबसे पहले मैथ्स, फिर जीके और फिर इंग्लिश, ओके। तो ये रूटीन मैं आपको बताना चाह रहा था। नीचे आप देख सकते हो प्रदीप कुमार जी हैं, ये मुख्य शिक्षा अधिकारी हैं देहरादून के, इनके सिग्नेचर है। तो ऐसे जो जो आपके एजुकेशन ऑफिसर्स होंगे उनके थ्रू आपको ये एडमिट कार्ड्स देखने को मिलेंगे। सो I hope कि जितने पेरेंट्स हैरान परेशान हैं, ये चीज़ देखकर कुछ तो उनको संतुष्टि मिली होगी। एक हफ्ते पहले तक भी एडमिट कार्ड्स आते हैं। अगर आठ जून है तो आप ये मान के चलिए कि अगर आठ जून है तो एक जून दो जून तक भी आपके पास एडमिट कार्ड्स देखने को मिल सकते हैं, ठीक है, ओके। तो पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, लेकिन अपने नज़दीकी पोस्ट ऑफिस से, फिर से मैं ये बात रिपीट कर रहा हूँ, शायद मैं इस वीडियो में तीसरी बार ये बात कर रहा हूँ, जो भी नज़दीकी पोस्ट ऑफिस होगा वहाँ पर आप ज़रूर संपर्क में रहिएगा उनसे, ताकि जैसे ही आपका एडमिट कार्ड आए वो आप तक जल्द से जल्द पहुँच जाए, ओके। तो I hope कि आप सभी की प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही होगी। लास्ट में ऑल द बेस्ट कहूँगा सभी RIMC एस्पिरेंट्स को, और पेरेंट्स को भी कहूँगा कि ज़्यादा पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। मेरे ख्याल से वही पेरेंट्स हैं जो फर्स्ट टाइम RIMC का फॉर्म अपने बच्चों का भर रहे हैं, क्योंकि जो एक्सपीरियंस्ड पेरेंट्स हैं जिन्होंने एक दो बार भर रखे हैं उनको मालूम है कि एडमिट कार्ड लास्ट मोमेंट में भी उनके पास पहुंचते हैं। तो इसी नोट के साथ आज के वीडियो को यहीं पर एंड करता हूं। I hope कि ये वीडियो आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशनल लगी होगी। कमेंट करके ज़रूर बताना हमें, ताकि हमें एक फीडबैक मिल सके, और अगर अच्छी लगे तो उसको शेयर भी करना, और साथ ही साथ हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना। Bye bye, see you soon, all the best, जय हिंद।